हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम यूपी पीजीटी सिविक्स का जो पेपर है उसको डिस्कस करेंगे। तो ये यूपी टीजीटी और पीजीटी लेवल का क्वेश्चन है। जो भी पीजीटी देना चाह रहे हैं और यूपी टीजीटी सिविक्स तो वो देख सकते हैं। और बाकी आप लोगों की मर्जी, अगर आप देखना चाहते हैं पॉलिटिकल साइंस सिविक्स से ये क्वेश्चन तो भी देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं। ये प्रैक्टिस सीरीज है, इसमें 125 क्वेश्चन होंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, राजनीतिक शास्त्र का आरंभ और अंत राज्य से होता है, ये किसका कथन है? तो आंसर हो जाएगा हमारा गार्नर का। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट, और ये आने की ज़्यादा चांस है। आगे है, राजनीतिक शास्त्र केवल सरकार का अध्ययन है, तो ये है लीकॉक का कथन है। तो यहाँ पर क्या है, जब हम राजनीति शास्त्र के स्टार्टिंग में अर्थ, परिभाषा या और प्रकृति ये सारी देखते हैं तो राजनीतिक शास्त्र को हम मानते हैं कि ये ए, क्या है, केवल सरकार का है, केवल राज्य का है, तो उसी से ए, उसी टॉपिक से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। आगे है, किस भारतीय कूटनीति कूटनीतिज्ञ ने राजनीतिक शास्त्र को अर्थशास्त्र कहा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा चाणक्य, डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक मानव के किस पक्ष को संचालित करता है? तो राजनीतिक पक्ष को संचालित करता है, सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे, राजनीतिक शास्त्र की मान्यताओं की व्यवहारवादी क्रांति ने कब आंदोलित किया था? तो आंसर होगा हमारा द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। अगला क्वेश्चन है, व्यवहारवादी क्रांति ने राजनीतिक शास्त्र में ढांचा राजनीतिक शास्त्र में ढांचा के अध्ययन को कहाँ तक बढ़ाया? तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रक्रिया से अध्ययन तक, ये ऑप्शन यहाँ पर सही है। राज्य विहीन समाज का अर्थ है, तो राज्य विहीन समाज का अर्थ हो जाएगा ऐसा समाज जिसमें सामाजिकता, व्यवस्था, वैधानिकता, बल प्रयोग आदि के लक्षण और उससे कार्य संपादन होता है, किंतु राज्य से नहीं। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक शास्त्र जो है शक्ति का विज्ञान है। राजनीतिक शास्त्र शक्ति का विज्ञान है, ये किसने कहा है? तो कैटलिन ने कहा है, ये ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक शास्त्र को नीति विज्ञान किसने कहा है? तो राजनीतिक शास्त्र को नीति विज्ञान कहने वाले हैं लॉस वेल, बी ऑप्शन सही है। समाजशास्त्रियों के अध्ययन का विषय आवश्यक है, तो समाज का अध्ययन। जैसे राजनीतिक शास्त्र में राजनीतिक इम्पोर्टेंट है, तो समाजशास्त्र में समाज का अध्ययन इंपॉर्टेंट हो जाएगा, सी ऑप्शन सही है। आगे देखते हैं, राज्य का सर्वोपरि कर्तव्य नागरिकों को सच्चरित्र तथा सदाचारी बनाता है, ये कथन किसका है? तो प्लेटो का हो जाएगा। आगे है, किसी देश की विदेश नीति उस देश के भूगोल द्वारा निर्धारित होती है, तो ये कथन किसका है? नेपोलियन का है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, नेपोलियन यहाँ आंसर है कि किसने कहा है ऐसा, किसने कहा है कि उस देश की विदेश नीति उस मतलब किसी देश की विदेश नीति उस देश के भूगोल पर आधारित है, नेपोलियन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य जो है जीवन की मूल्य आवश्यकताओं के लिए उत्पन्न हुआ है। राज्य जो है जीवन की मूल्य आवश्यकताओं के लिए उत्पन्न हुआ है और अच्छे जीवन के लिए ही कायम है, कायम है। किसने कहा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अरस्तु। अरस्तु यहाँ पर सही हो जाएगा। वही कहता है कि राज्य जो है जीवन की मूल्य आवश्यकताओं के लिए ही उत्पन्न हुआ है और अच्छे जीवन के लिए ही कायम है, तो अरस्तु। अगला है, प्लेटो ने आदर्श राज्य की जनसंख्या कितनी निर्धारित की है? तो पाँच हजार चालीस, पाँच हजार चालीस यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखते हैं, रूसो के मुताबिक आदर्श राज्य की जनसंख्या कितनी होनी चाहिए? तो दस हजार होनी चाहिए, दस हजार यहाँ पर सही हो जाएगी। अगला है, एक राज्य तभी राज्य बन सकता है जब सभी राज्य उसे मान्यता प्राप्त कर दें। तो कोई जब राज्य एक बनता है यानी एक राष्ट्र बनता है तो सभी राष्ट्र उसको मान्यता प्रदान कर दें, तभी वो क्या हो जाएगा, राज्य बन जाएगा। आगे है, राज्य की सदस्यता आवश्यक है, ऐच्छिक है, अनावश्यक है, अवांछनीय है, तो यहाँ पर हो जाएगी ऐच्छिक, ऐच्छिक होनी चाहिए। आगे है, राज्य के चार आवश्यक तत्व, तो जनसंख्या, भूमि, संप्रभुता और, और हो जाएगा जनसंख्या, भूमि, सरकार, संप्रभुता। तो यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। जनसंख्या, भूमि, मतलब जनसंख्या होनी चाहिए पहले, तो भूमि होनी हो जानी चाहिए, भूमि होने के साथ साथ फिर वहाँ पे जनसंख्या होगी, जनसंख्या होगी तभी सरकार होगी, सरकार होगी तभी संप्रभु होगी। तो यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आगे है, इनमें से कौन सा कथन सही है? इनमें से कौन सा कथन सही है? तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, व्यक्ति को राज्य के प्रति वफादार रहना पड़ता है। आगे देखते हैं, अरस्तु के अनुसार राज्य एक है, तो अरस्तु ने राज्य को क्या माना है? एक देवीय संस्था माना है या कृत्रिम संस्था या निर्मित संस्था? तो यहाँ पर राज्य प्राकृतिक संस्था माना है, अरस्तु ने राज्य को प्राकृतिक संस्था माना है। आगे देखते हैं, राज्य की भूमि के अंतर्गत शामिल हैं, क्या शामिल हैं?
राज्य की भूमि के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें हैं जो शामिल हैं? तो यहाँ पर भूमि होगी, क्षेत्रीय जल और नभ शामिल होगा। डी ऑप्शन सही है। आगे देखते हैं, किसने कहा था कि राज्य परिवार का विस्तार है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो किसने कहा है कि राज्य परिवार का विस्तार है? तो अरस्तु का। आगे है, इनमें से कौन सा कथन सत्य है? राज्य व्यक्ति से पहले की संस्था है, राज्य समाज के पहले की संस्था है, समाज राज्य के पहले की अवस्था है, और इसमें से कोई नहीं। तो जो समाज है राज्य से पहले की अवस्था है, मतलब समाज पहले है फिर उसके बाद राज्य स्थापित हुआ है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। किसने राज्य की परिभाषा दी है? तो राज्य की परिभाषा किसने दी है? तो अरस्तु ने दी है। आगे है, धर्मनिरपेक्ष राज्य है, तो धर्मनिरपेक्ष राज्य हो जाएगा जिसका अपना कोई धर्म नहीं हो, जिसका अपना कोई धर्म नहीं हो। आगे देखते हैं, एक डेफिनेशन है, Population must be sufficient to provide a governing body and a number of persons to be governed and of course sufficient to support a state organization. ये किसकी युक्ति है? तो ये गार्नर की युक्ति है। अगला क्वेश्चन है, राज्य की उत्पत्ति से संबंधित गुत्थी सुलझाने में इतिहास समक्ष नहीं है, क्योंकि समाज को सभ्य समाज को सभ्य अवस्था प्राप्त करना और राजनीतिक ढंग से सुसंगठित हो जाने के बाद ही इतिहास आरंभ होता है। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, राज्य की उत्पत्ति के संबंध में विद्वानों द्वारा दिए गए विचार कौन से हैं? व्यवहारिक है, आदर्शवादी हैं, या काल्पनिक हैं, या यथार्थ हैं। तो यहाँ पर राज्य की उत्पत्ति के संबंध में विद्वानों द्वारा जो विचार दिए गए हैं वो आदर्शात्मक है। अगला है, प्राकृतिक अवस्था में मनुष्य जीवन का ए जी प्राकृतिक अवस्था में मनुष्य का जीवन एकांगी, दयनीय, घृणित, पाश्विक और क्षणभंगुर था। ये किसने कहा था? तो ये हमारा कथन हो जाएगा हॉब्स का। आगे सरकार शासितों की सहमति पर आधारित है। सरकार शासितों की सहमति पर आधारित है, ये कथन है मॉन्टेस्क्यू का, मॉन्टेस्क्यू का कथन है। आगे देखते हैं, रूसो के विचारों का अधिक प्रभाव किस पर पड़ा? तो अधिक प्रभाव रूसो के विचारों का फ्रांस की क्रांति पर पड़ा है। रूसो ने सामाजिक समझौते का सिद्धांत का वर्णन अपनी किस पुस्तक में किया है? तो दास कैपिटल तो नहीं हो सकती। लेवियाथन जो है ये यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, रूसो ने समझौते, समझौता द्वारा किस प्रकार के शासन तंत्र का समर्थन किया है? तो उन्होंने जो समर्थन किया वो है प्रजातंत्र का, प्रजातंत्र का। आगे रूसो के मुताबिक प्राकृतिक अवस्था का क्या स्वरूप था? तो प्राकृतिक अवस्था का जो स्वरूप था वो है नैसर्गिक शांति की अवस्था, नैसर्गिक शांति की अवस्था। लॉक के अनुसार, लॉक के अनुसार क्या है? वो है समझौते का पक्षधर था। लॉक जो है वो है समझौते का पक्षधर था। अगला है तुलनात्मक राजनीति किसे कहते हैं? तो तुलनात्मक राजनीति जो है एक जैसी राजनीतिक क्रिया को दूसरे तरह की राजनीतिक क्रियाओं से तुलना को समझने के लिए व्यवस्थित विश्लेषण द्वारा सामान्यीकरण के लिए जो प्रयास किया जाता है उससे, उसी प्रयास को तुलना, तुलनात्मक मतलब दो चीज़ों का तुलना। अब यहाँ पर क्या है, दो एक जैसी राजनीतिक व्यवस्थाएँ हैं, उनमें तुलना करेंगे कौन समान है, कौन सकारात्मक है, कौन नकारात्मक है, इस तरह से दोनों का तुलनात्मक है, उसी को तुलनात्मक राजनीति कहते हैं। सिंपल भाषा में ये है। और फिर बाद में विश्लेषण करेंगे कि कौन किसमें ज़्यादा अच्छी चीज़ें हैं, कौन से, तो एक सामान्यकरण करेंगे और उसी को क्या कह देंगे, तुलनात्मक राजनीति। आगे है तुलनात्मक राजनीति से हमें क्या मिलता है, क्या मिलता है अब तो यहाँ पर जो मिलता है वो विभिन्न स्तरों, अब तुलनात्मक राजनीति करने से हमें पता चल जाएगा कि विभिन्न स्तरों पर घटने वाली राजनीतिक घटनाओं का ज्ञान हो जाएगा। तो हम विभिन्न विभिन्न राज्य की जो भी घटने वाली राजनीतिक घटनाएँ उन, उनका तुलनात्मक अध्ययन करते हैं, विश्लेषण करते हैं, फिर एक जनरलाइजेशन करके हम उसमें क्या कर लेते हैं, हमको क्या प्राप्त हो जाता है, ज्ञान प्राप्त हो जाता है कि ऐसी सिचुएशन है तो इस सिचुएशन के आधार पर हमें ये क्रियाएं करनी चाहिए। तो एक ज्ञान विभिन्न स्तरों पर घटने वाली राजनीतिक घटनाओं का ज्ञान हो जाता है। आगे देखते हैं, अभिजन्य वर्ग को राजनीति की समग्रता को समझने में मदद मिलती है। तो समझने में मदद मिलती है, यहाँ पर सही हो जाएगा तुलनात्मक राजनीतिक। आगे देखते हैं, राजनीतिक व्यवहार की उलझनों को समझना, राजनीतिक व्यवहार की उलझनों को समझना समझा जा सकता है किसके द्वारा, तुलनात्मक राजनीति के माध्यम। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, राजनीतिक व्यवहार से संबंध ज्ञान को विज्ञान का दर्जा दिलाया है, तो वही तुलनात्मक राजनीति। आगे देखते हैं, तुलनात्मक राजनीति को महत्वपूर्ण बना दिया है, तो किसने महत्वपूर्ण बना दिया है, तो व्यवहारवादी क्रांति ने। तो ये जो तुलनात्मक पॉलिटिक्स है ये हमारी पीजीटी के सिलेबस में है, लेकिन फिर भी टीजीटी, यूपी टीजीटी वाले भी इसको देख सकते हैं, क्वेश्चन ही है।
आगे देखते हैं, इसके अभाव में आनुभाविक सिद्धांत की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। तो आंसर हो जाएगा तुलनात्मक राजनीतिक अध्ययन के अभाव में। आगे देखते हैं, तुलनात्मक राजनीति के क्षेत्र का अतीत लंबा और गौरवपूर्ण है। राजनीतिक संस्थाओं का सामान्य विश्लेषण, अनेक प्रकारों का वर्गीकरण, उनके विभिन्न स्वरूपों के विकास का अध्ययन तथा अनेकों प्रचलित राजनीतिक व्यवस्थाओं के विभिन्न प्रकारों का अध्ययन उतना ही प्रतीत है जितना कि विचारों का लिखित इतिहास। यह किस, किसका कथन हो जाएगा? तो ये कथन है हमारा हैरी एक्स टीन का, हैरी एक्स टीन का। अगला क्वेश्चन है, तुलनात्मक राजनीति के क्षेत्र में क्रांतिकारी विकास हुआ और इसे एक नए सुशासन के रूप में विकसित किया जाने लगा। तो आंसर हो जाएगा द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। आगे देखते हैं, अरस्तु ने कितने संविधानों का तुलनात्मक अध्ययन किया था? तो कितने संविधानों का तुलनात्मक अध्ययन हो गया? 158, 158 संविधानों का उसने अध्ययन किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केवल वर्णन से आगे बढ़कर अधिक सैद्धांतिक रूप से संबंधित समस्याओं की ओर देखिए। किसी भी एक मामला से आगे बढ़कर अनेक मामलों की तुलना की ओर देखिए। सरकार की औपचारिक संस्थाओं के अध्ययन के आगे बढ़ते हुए राजनीतिक प्रक्रिया और राजनीतिक कार्यों की ओर देखिए तथा केवल पश्चिमी यूरोपीय देशों का अध्ययन कर एशिया और अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के नए राष्ट्रों की ओर देखिए। तो इसमें पूरा का पूरा क्या है, तुलना करके हमें चीज़ों को बताने का प्रयास कर रहा है। यही वर्णन तुलनात्मक राजनीति है। तो ये कथन किसका है? तो ये सिडनी वर्व कहते हैं, सिडनी वर्व। आगे देखते हैं, तुलनात्मक राजनीति के विकास का दूसरा स्पष्ट चिन्ह कब दिखाई देता है? तो दूसरा स्पष्ट चिन्ह मैकाइवली और पुनर्जागरण के युग में दिखाई देता है। आगे देखते हैं, ए और आर दिए गए हैं और इसका हमें सही कोड निकालना है। तो पहला, तुलनात्मक राजनीति का क्षेत्र तुलनात्मक शासन से व्यापक है। दूसरा, तुलनात्मक शासन के अंतर्गत विभिन्न राजनीतिक व्यवस्थाओं, उनकी संस्थाओं और कार्यों का तुलनात्मक अध्ययन होता है, जबकि तुलनात्मक राजनीति के अंतर्गत इन बातों के साथ ही दूसरे उन सभी विषयों का भी अध्ययन होता है जिन्हें हम गैर राज्यीय अध्ययन की संज्ञा दे सकते हैं। तो यहाँ पर ए सही है एवं और ए और आर की सही व्याख्या भी कर रहा है, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, तुलनात्मक राजनीति का क्षेत्र विवादपूर्ण है। तुलनात्मक राजनीति का क्षेत्र विवादपूर्ण है और दूसरा आर है, इसके परंपरागत और आधुनिक दृष्टिकोण में मेल नहीं खाता है।
तो ये यहाँ पर जो कथन है दोनों ही सही हो जाएंगे, ये ऑप्शन यहाँ पर सही है। कौन सा दृष्टिकोण, कौन सा दृष्टिकोण तुलनात्मक राजनीति के अंतर्गत राजनीतिक एवं अन्य व्यवहारों के बीच वास्तविक संबंधों की खोज करता है? तो यहाँ पर कौन से वास्तविक संबंधों की खोज कर रहा है? तो वो है आधुनिक, आधुनिक। आगे देखते हैं, किस तुलनात्मक पद्धति के मातहत तुलना केवल पश्चिमी राजनीतिक व्यवस्थाओं का या संविधानों तक सीमित रह गई है? तो वो है परंपरागत पद्धतियाँ। अगला क्वेश्चन है, एक नया दृष्टिकोण जिसे हम आधुनिक दृष्टिकोण कहते हैं, परंपरागत पद्धति की सीमाओं को तोड़ चुकी है। यह दृष्टिकोण अधिक परीक्षण करने वाला, अधिक छानबीन करने वाला और अधिक व्यवस्थित है। ऐसा किसने कहा है? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा मैक्रीडिस तथा ब्राउन। सी ऑप्शन एकदम सही है। आगे देखते हैं निम्न कथनों में से कौन ए, सही कथन कौन सा है। तो पहला यहाँ पर है, पहले राजनीतिक विश्लेषण का तरीका सीधा सपाट वर्णन और ऐतिहासिक था, केवल संस्थाओं के गठन और कार्यों को ही विश्लेषण का विषय माना जाता है। तो ये सही हो जाएगा। दूसरा है, विभिन्न सिद्धांतों, मॉडलों और विश्लेषण के दृष्टिकोण का विकास नहीं हो पाया है, तो यहाँ पर ये भी सही हो जाएगा। तो तीसरा देखते हैं और देखते हैं, परिवर्तन होते रहने वाले तत्वों के संबंध में जानकारी प्राप्त की जाती है, लेकिन उसे परस्पर संबंधों के विषय में छानबीन नहीं की जाती, ये गलत हो जाएगा। वर्तमान तुलनात्मक पद्धति में नीति निर्धारण, मध्य श्रेणी सिद्धांत एवं सीमित सिद्धांत की समस्याओं की पद्धतियों का समावेश किया जाता है। तो आंसर हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, ये भी गलत है, ए और दो ही सही है। आगे देखते हैं, तुलना की न्यूनतम अनिवार्यता एक वैचारिक संरचना है। जब तक कि तुलना का वैचारिक ढांचा नहीं हो तब तक अध्ययन सही ढंग से नहीं किया जा सकता। ये किसकी राय है? तो हैक हैक्सर की राय है। अगला क्वेश्चन है, तुलनात्मक राजनीतिक अध्ययन को अनिवार्य बना दिया, किसने अनिवार्य बना दिया? तो विकासशील देशों के उदय ने, विकासशील देशों के उदय ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तुलनात्मक राजनीति को न केवल वैज्ञानिक बनाया बल्कि राजनीतिक व्यवहार के विषय में सिद्धांतों के निर्माण का मार्ग प्रशस्त किया है, किसने किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजनीतिक व्यवस्था दृष्टिकोण ने।
तो बी ऑप्शन राजनीतिक व्यवस्था दृष्टिकोण ने। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक घटनाओं तथा उससे संबंधित तथ्यों के चुनाव का आधार प्रस्तुत करती है। कौन सी व्यवस्था है यहाँ पर? तो राजनीतिक व्यवस्था सही हो जाएगा। आगे है, राजनीतिक व्यवहार के विषय में अनुभाविक सिद्धांत का निर्माण तभी संभव है जब समाज में निर्माण लेने और उन्हें लागू करने में शामिल प्रत्यक्ष और परोक्ष प्रभावों को ध्यान में ही नहीं लाया जाए, बल्कि अध्ययन की महत्वपूर्ण अवधारणाओं में इसे शामिल किया जाए। ये विचार किसका है? तो ये विचार हो जाएगा हमारा ईस्टन का, ईस्टन का। आगे है डेविड ईस्टन द्वारा लिखित the political system, the political system Easton द्वारा लिखी गई नामक पुस्तक है। इसमें ईस्वी से कितनी ईस्वी से प्रकाशित हुई है? तो 1953 से, 1953 से। अगला क्वेश्चन है, सरकारी नीतियों, नियमों और निर्णयों को प्रभावित करने के लिए इच्छुक इच्छुक होते हैं। कौन इच्छुक होते हैं? प्रत्येक राजनीतिक व्यवस्था, प्रत्येक राजनीतिक व्यवस्था। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक व्यवस्था का प्रमुख कार्य है। राजनीतिक व्यवस्था का प्रमुख कार्य है राज्य का प्रशासन संभालना, राज्य न्याय करना, मांगों और विचार विमर्श करके उनका रूपांतरण करना। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, यही राजनीतिक व्यवस्था का मुख्य कार्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजनीतिक व्यवस्था के सदस्य मुख्य रूप से अदा करते हैं क्या? तो राजनीतिक भूमिका, राजनीतिक भूमिका अदा करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आम आदमी के कार्यों में अधिक संख्या होती है। तो आम आदमी के कार्यों में अधिक संख्या होगी राजनीतिक कार्यों की, तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, आमंड और पावेल ने संरचनात्मक कार्यात्मक दृष्टिकोण का तुलनात्मक अध्ययन में प्रयोग हेतु निवेश निर्गतन को स्वीकार किया है, जिसके प्रतिपादक हैं। कौन है प्रतिपादक यहाँ पर? तो हमारा आंसर हो जाएगा ईस्टन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजनीतिक व्यवस्था अपने लक्ष्यों का निर्धारित करती है। राजनीतिक व्यवस्था अपने लक्ष्यों का निर्धारित करती है समाज और समूहों की मांगों के आधार पर, समाज और समूहों की मांगों के आधार पर। अगला है, राजनीति की जानकारी के लिए आवश्यकता आवश्यक है। तो राजनीति की जानकारी के लिए सुनियोजित चिंतन, चिंतन करने के बाद ही हम राजनीति की जानकारी क्या है प्राप्त कर लेंगे। आगे है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की मूल्य समस्या है। तो राष्ट्रों के आपसी व्यवहार तथा आचरण के बुनियादी सिद्धांतों का पता लगाना।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्र सहयोग क्यों करते हैं? राष्ट्र सहयोग क्यों करते हैं? राष्ट्र युद्ध क्यों करते हैं? राष्ट्र शक्तिशाली क्यों बनना चाहते हैं? शांति के लक्ष्य की निरंतर दुहाई देते हुए भी संयुक्त राष्ट्र संघ जैसी संस्था के आदेशों का पालन क्यों नहीं किया जाता है? निशस्त्रीकरण के सिद्धांतों को विश्व शांति के लिए अपरिहार्य मानते हुए भी राष्ट्र निरंतर शस्त्रीकरण क्यों करते रहते हैं? शांतिपूर्ण सह अस्तित्व में आस्था रखते हुए भी राष्ट्र अपने विचार धारा का प्रसार क्यों करना चाहते हैं? तो ये आंसर हो जाएगा हमारा अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के मूल तत्वों एवं सिद्धांतों का विवेचन विश्लेषण। आगे है, विश्व सरकार के द्वारा ही शांति स्थापना की जा सकती है। जब तक राष्ट्रों में उग्र राष्ट्रीयता एवं संप्रभुता की भावना विद्यमान रहती है, जब तक विश्व सरकार एक सपना ही बना रहेगा। ये कथन किसका है? तो ये कथन हो जाएगा हमारा हेंस बर्ट्रेंड रसेल का। सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति सभी राजनीतिक उद्देश्यों की भांति शक्ति के लिए संघर्ष है। तो ये कथन है हेंस जे मॉर्गेनथाउ का। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, प्रारंभ में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन पूर्णतया किस पर आधारित है? तो काल्पनिक आदर्शवाद पर आधारित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव समुदाय के ऊपर शासन करने की कला को ही राजनीति कहते हैं। शासन से उसका अभिप्राय है आदेश देने और नियंत्रण कायम करने से संबंधित पत्री प्रक्रियाएं। पॉलिटिक्स का विषय क्षेत्र बहुत व्यापक है। परिवार, चर्चा, ट्रेड यूनियन, फॉर्म या अन्य संघों और समुदायों के भीतर चलने वाली प्रतिस्पर्धा को राजनीति का ही स्वरूप माना जाएगा। यह किसकी युक्ति है? तो आंसर हमारा हो जाएगा, युक्ति है रॉबर्ट की, रॉबर्ट की। आगे है राजनीति के स्रोत हैं। तो राजनीति के स्रोत क्या हो जाएंगे हमारे? समुदायों का अस्तित्व, समुदायों के बीच मतभेद, कुछ समुदायों द्वारा अन्य समुदायों के कार्यों का नियंत्रण करने का प्रयत्न। तो उपयुक्त तीनों यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं राजनीति का मुख्य आधार क्या है? युद्ध, समझौता, सहयोग और मतभेद। तो यहाँ पर जो है मतभेद, राजनीति का मुख्य आधार जो है मतभेद यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजनीति के एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे हम परिस्थितियों के अनुसार दूसरों के साथ ऐसे संबंध स्थापित करने का नियंत्रण प्रयत्न करते हैं जिससे अपने लक्ष्य की अधिक से अधिक पूर्ति हो सके। ये कथन किसका है? तो आंसर हो जाएगा हमारा रल्डन रोल्डन वेलिन का। अगला है शक्ति किसे कहा जाता है? शक्ति किसे कहा जाता है? तो यह है दूसरों के कार्यों को नियंत्रित करने की क्षमता को, दूसरों के कार्यों को नियंत्रित करने की क्षमता को शक्ति कहते हैं। आगे है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति किसे कहते हैं? अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कहेंगे राष्ट्रों के मध्य पाई जाने वाली राजनीति को ही, मतलब राष्ट्रों के बीच में जो राज, पाई जाने वाली राजनीति को ही अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कहेंगे। आगे है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के महत्वपूर्ण तत्व क्या हैं? राष्ट्रीय हित, शक्ति, संघर्ष। तो यहाँ पर तीनों चीज़ें हो जाएंगी। डी ऑप्शन सही है। आगे देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सहयोग और संघर्ष में क्या संबंध है? तो संघर्ष और सहयोग की प्रक्रिया साथ साथ क्या होती है, चलती रहती है। आगे देखते हैं भारत और चीन के संबंध कब से मैत्रीपूर्ण रहे हैं? तो 1949 से 1959 तक ही मैत्रीपूर्ण रहे हैं। आगे देखते हैं स्वतंत्र जो है राजनीतिक समुदायों अर्थात राज्यों के अपने अपने उद्देश्यों अथवा हितों के आपसी विरोध, प्रतिरोध या संघर्ष से उत्पन्न उनकी क्रिया प्रतिक्रिया और संबंधों का अध्ययन ही अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है। ये परिभाषा किसने दी है? तो ये परिभाषा दी है हमारे स्प्राउट ने। स्प्राउट यहाँ पर सही ऑप्शन है। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से कौन राजनीतिक विज्ञान में व्यवहारवादी आंदोलन के पूर्व बौद्धिक पूर्वज माने जाते हैं? तो जॉर्ज कैटलिन और चार्ल्स मेरी मेरियम। अगला क्वेश्चन है चूजा मॉडल यानी चिकन मॉडल और कैदी सुविधा मॉडल प्रिजन डायल डायलेमा मॉडल प्रयुक्त होता है, किसके लिए प्रयुक्त होता है? तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के खेल सिद्धांत में। डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं निम्न कथनों पर विचार करें। तो यहाँ पर सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय संबंध विस्तृत है जबकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति संकीर्ण है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध वर्णनात्मक है जबकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति विश्लेषणात्मक है। तीसरा है दोनों ही विषय जो है अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से संबंधित है, दोनों के लक्ष्य समान होने की प्रवृत्ति पाई जाती है। तो चारों के चारों ऑप्शन यहाँ पर सही दिखाई देते हैं। तो हमारा आंसर जो है one two three four A option सही हो जाएगा। आगे देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अंतर्गत राज्यों के किस व्यवहार का अध्ययन किया जाता है? तो अंतर अंतर इंटरनेशनल रिलेशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल पॉलिटिक्स इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंतर्गत राज्यों का कौन सा व्यवहार जो देखा जाता है? तो बाह्य व्यवहार, बाह्य व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है। मतलब मान लीजिए एक ये राष्ट्र है, एक ये राष्ट्र है, अब दोनों में वही चीज़ देखेगी जो हम एक बाहर बाहर हम एक देश से हम कैसा व्यवहार करें, दूसरे से कैसा, तीसरे से कैसा, चौथे से, और इसी प्रकार दूसरे का भी इसी प्रकार से है कि एक राष्ट्र से कैसा, दूसरे से कैसा, तो यही क्या है, उसका बाह्य व्यवहार हो गया। और यही अध्ययन किया जाता है किसके, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंतर्गत किया जाता है। आगे देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन का मौलिक विषय है, तो मौलिक विषय हो जाएगा यहाँ पर युद्ध एवं शांति की गतिविधियों का अध्ययन, ये भी सही है। विदेश नीति निर्माण की प्रक्रिया का अध्ययन, ये भी सही है। विदेशी व्यापार एवं अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संगठन का अध्ययन, ये भी सही है। और डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो जब भी हम अंतर इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की बात करते हैं तो एक राष्ट्र की वो कितने राष्ट्रों के साथ किस प्रकार का व्यवहार करता है, इसी का अध्ययन ही अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है। आगे देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति राष्ट्रों के बीच निरंतर होने वाले शक्ति संघर्ष के अतिरिक्त कुछ नहीं है। तो ये किसका कथन है, तो मार्गेनथाउ का कथन है ये। आगे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को ज्ञान की एक स्वायत्त शाखा शाखा के रूप में अध्ययन करने के लिए सर्वप्रथम उन्नीस सौ उन्नीस में अलग से बेल्स विद्यालय में आचार्य के पद की स्थापना की गई। इसका नाम क्या था? तो इसका नाम था अल्फ्रेड जीमर्न, अल्फ्रेड जीमर्न। अगला क्वेश्चन है, ज्ञान की अलग शाखा के रूप में प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध के काल खंड में भी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन सर्वमत से प्रारंभ नहीं हो सकने का कारण क्या रहा है? क्या रहा है? तो यहाँ पर देखते हैं, एक ज्ञान शाखा के लिए आवश्यक है कि समुचित एवं निश्चित विषय सामग्री हो जो अन्य शाखाओं से पृथक हो। ठीक है। बी है, आवश्यक है कि व्यवस्थित तथ्य संग्रह से युक्त तथा स्पष्ट अवधारणात्मक संरचना हो, ये भी सही है। सी है, आवश्यकता है कि उसके स्वयं के वैज्ञानिक सिद्धांत हो जिसका स्वरूप व्यवहारिक महत्व है। तो ये सभी अभाव हैं, तो ये डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो यहाँ पर जितने भी अभाव मतलब फैक्ट यहाँ पर दिए गए हैं वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध के कालखंड में क्या हो गए, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन सर्वमत से प्रारंभ नहीं हो सकने के ये सारे के कारण मतलब ये सब अभाव थे। अगला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध के बाद किस देश के लेखकों और विचारकों ने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अध्ययन को वैज्ञानिकता से लैस करना शुरू किया है? तो यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा अमेरिका। अमेरिका ने कहा कि जितने भी राष्ट्र हैं सभी के एक वो राष्ट्र दूसरे राष्ट्र मतलब निगरानी रखने का कार्य करने का काम जो है वो अंतर्राष्ट्रीय पॉलिटिक्स के अंतर्गत भी किया जाता है। आगे देखते हैं, एक स्वायत्त ज्ञान शाखा के रूप में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को अपना स्वायत्त स्थायित्व कायम करने में कब से सुविधा मिलने लगी? तो आंसर होगा हमारा जो सुविधा मिलने लगी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ही, क्योंकि देखो पहले विश्व युद्ध होता है, फिर कुछ ही सालों बाद, कुछ बहुत साल नहीं है, पचास साल नहीं बीते थे दोनों विश्व युद्ध के बीच में, तो द्वितीय विश्व युद्ध होता है। तो इससे हमें ये निष्कर्ष निकलता है कि हमें एक अंतर्राष्ट्रीय पॉलिटिक्स को ज़्यादा बढ़ावा देना चाहिए, ताकि क्या है, एक राष्ट्र दूसरे राष्ट्र के साथ कैसा व्यवहार कर रहा है, कौन सी संधियाँ कर रहा है, इन सब की निगरानी होगी। तो क्या है, चीज़ों को संभालने में, चीज़ों को व्यवस्थित करने में भी आसानी रहेगा। जब पता ही नहीं चलेगा तो युद्ध जैसी स्थिति भी कायम हो जाती है। इसलिए इन सबको क्या किया गया, द्वितीय विश्व के बाद जो है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अस्तित्व अस्तित्व क्या है, कायम करने में सफलता मिलती है। आगे देखते हैं कहाँ के विश्व विश्वविद्यालय में आज अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन अध्यापन स्वायत्त विषय के रूप में अनेक विश्वविद्यालयों में हो रहा है। तो आंसर हो जाएगा हमारा अमेरिका में। आगे देखते हैं द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन का क्षेत्र अत्यधिक व्यापक हो गया है और इसके अध्ययन की पद्धति में अब अनेक महत्वपूर्ण परिवर्तन हो गए हैं। ये परिवर्तन राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जीवन में अनेक तरह के नए तत्वों के उदय के परिणाम से हुए हैं। इन नए तत्वों में टे, टेक्नोलॉजी का विकास, उपनिवेश का बढ़ता हुआ उन्मूलन, नए राष्ट्रों का उदय और नए अंतर्राष्ट्रीय मूल्यों का प्रकटीकरण प्रमुख स्थान रहा है। तो ये कथन किसका है? तो ये कथन हो जाएगा डॉक्टर महेंद्र कुमार सिंह, महेंद्र कुमार का। आगे है सूची एक और दो से यहाँ पर मिलान करना। मार्क्सवादी सिद्धांत वर्ग संघर्ष, यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। यथार्थवादी, यथार्थवादी हो जाएगा शक्ति। निर्णय सिद्धांत, निर्णय सिद्धांत हो जाएगा हमारा पर्यावरण, और चयनात्मक हो जाएगा वो है भुगतान। तो इस हिसाब से हमारा जो ऑप्शन सही हो जाएगा वो है बी ऑप्शन सही है। आगे देखते हैं निम्नलिखित पर विचार करें तो विचार करना है। पहला है एक ऐसी वास्तविक अवस्था जिसमें अनेक राष्ट्रों शक्तियों का बंटवारा लगभग समानता के आधार पर होता है। दूसरा है महान शक्तियों के अनेक शासकों में एक अंतर्निहित समझौता को जिसमें की शक्ति बंटवारे की विद्वान व्यवस्था उसके आपसी हित में है। तीसरा है एक ऐसी स्थिति जिसमें पर्यावरणीय शक्ति परस्पर विनाश की धमकी देती है। आगे है चौथा है यहाँ पर धमकी देती है, ये वाला यहाँ पर सही नहीं होगा। बाकी चौथा देखते हैं राष्ट्रकुल के सदस्यों में शक्ति के न्यायोचित संतुलन को, तो ये वाला सही हो जाएगा। तो इस हिसाब से हमारा एक दो तीन, तीन छोड़ के तीन जहाँ जहाँ है उन सबको काट देंगे तो हमारा सी ऑप्शन क्या है, सही हो जाएगा। आगे देखते हैं निम्न में से कौन सी अवधारणा वैज्ञानिक प्रबंधन से जुड़ी हुई नहीं है। तो कौन कौन सी जुड़ी नहीं है? मानसिक क्रांति, वैज्ञानिक प्रबंधन देखना है यहाँ पर, तो मानसिक क्रांति जुड़ी हुई है, कौन कौन सी जुड़ी हुई नहीं है ये बताना है। तो निर्देशों में एकता, व्यवहार ये जुड़ा हुआ है, नहीं ये भी नहीं जुड़ा हुआ है। आगे देखते हैं, समय एवं गति अध्ययन ये भी जुड़ा हुआ है, अंतरीय पीस रेट योजना ये भी है, तो दो और तीन यहाँ पर सही हो जाएगा। क्वेश्चन में यही था कौन सी वैज्ञानिक प्रबंधन में नहीं जुड़ी हुई है, तो निर्देशों में एकता और व्यवहार क्या है जुड़ी हुई नहीं है, तो दो और तीन यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे है, टेलर द्वारा किए गए प्रयोगों का प्रयोजन था, टेलर द्वारा किए गए प्रयोजनों का प्रयोजन था तो विशेष कार्यों को पूरा करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका खोजना। अगला क्वेश्चन है, वैज्ञानिक प्रबंधन में किन पर जोर दिया गया, तो किन किन पर जोर दिया गया? तार्किकता पर, विशेषता पर, तकनीकी योग्यता पर, पूर्वानुमानीयता, सभी पर दिया गया, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रशासनिक चिंतनों में निम्न में से किस जोड़े ने वैज्ञानिक प्रबंध को शारीरिक संगठन सिद्धांत कहा है? तो मार्च साइमन यहाँ पर सही हो जाएगा, डी ऑप्शन। आगे देखते हैं, हर मजदूर की उत्पादन क्षमता बढ़ाकर वैज्ञानिक प्रबंधन मजदूरों और मालिक की आय को भी अधिकतम बन, अधिकतम बनाएगा। अतः इस विज्ञान के नतीजे से श्रम और पूंजी के सारे अंतर्विरोध हल हो जाएंगे। यह कथन किसका है? तो ये कथन हो जाएगा री रीनहार्ड बेंडिक्स का, रीनहार्ड बेंडिक्स का। अगला क्वेश्चन है, मैक्स वे, वेबर का नाम नौकरशाही के साथ जुड़ा हुआ है क्योंकि क्योंकि वो है नौकरशाही का व्यवस्थित अध्ययन करने वाले पहले व्यक्ति थे। मैक्स वेबर जो है नौकरशाही का व्यवस्थित अध्ययन करने वाले पहले व्यक्ति थे, इसलिए उनका नाम क्या है? मैक्स वेबर का नाम नौकरशाही से जुड़ा हुआ है। तो केवल दो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, मानव संबंध सिद्धांत ने किस बात की ओर ध्यान खींचकर संगठन के मानव आयाम पर जोर दिया है? तो आंसर हो जाएगा हमारा यहाँ पर काम करने की स्थिति के सामाजिक व मनोवैज्ञानिक कारण। तो फोर ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, मानव संबंध सिद्धांत किस पर जोर देता है? तो किस पर जोर देता है? तो यहाँ पर देखना होगा, व्यक्ति पर देता है, प्रेरणा पर देता है, अनौपचारिक समूह पर नहीं देता है, ये गलत नहीं, ये भी सही है, संगठन के सिद्धांत पर नहीं देता है। तो फोर्थ फोर्थ गलत हो जाएगा, बाकी डी ऑप्शन यहाँ पर सही है, एक दो तीन। आगे देखते हैं, व्यवस्था उपागम के बारे में निम्न निम्न में से कौन से गलत हैं? तो कौन कौन से गलत हो जाएंगे? यह परिवेशीय दृष्टियों का उत्तराधिकार है, ये सही है।
दूसरा है इसमें आकस्मिकता प्रबंध को जन्म दिया है, तो ये भी यहाँ पर सही हो जाएगा। यह व्यवहारिक स्थितियों का प्रत्यक्ष लागू कर लागू होता है, यह बहुविषयक है, तो एक और दो ही यहाँ पर सही है, तो एक और दो यहाँ पर सही कर लेते हैं। आगे निम्न में से कौन सी वैज्ञानिक वैज्ञानिक प्रबंधन की प्रणाली है? तो कौन सी वैज्ञानिक प्रबंधन प्रबंधन की प्रणालियाँ हैं? सबसे पहले है आ, सबसे पहले यहाँ पर हो जाएगा कार्यपरक फॉरमैनशिप, दूसरा है कार्य करने के सर्वोच्च तरीका, अंतर्राष्ट्रीय पीस रेट योजना, कामगार का वैज्ञानिक चुनाव, समय और गति का अध्ययन। तो ये भी है, ये भी है, और तो एक कार्योत्तम और तीसरा बताया और समय एवं गति। तो इस हिसाब से एक तीन पाँच यहाँ पर सही होना चाहिए। अगला है टेलर की कार्यात्मक फोरमैनशिप की अवधारणा किस ओर ले जाती है? तो किस ओर ले जाती है? बहुलवादी निर्देश, विशिष्टीकरण और निर्देशों में एकता का निषेध। तो यहाँ पर दो तीन चार यहाँ सही हो जाएगा। आगे है टेलरवाद के किस देश में स्टाखनोवाइट आंदोलन का रूप लिया है? तो आंसर हो जाएगा हमारा सोवियत संघ। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से कौन से वैज्ञानिक प्रबंधन के मूल विषय हैं? तो कौन से मूल विषय हो जाएंगे? तो यहाँ पर कोई भी नहीं है मूल विषय। तो यहाँ पर तालमेल ना कि व्यक्तिगत, सामंजस्य ना कि छंटनी, विज्ञान ना कि व्यवहार, अधिकतम नतीजा ना कि, तो यहाँ पर क्या है? कोई नहीं है। आगे है बेवर के अनुसार नौकरशाही को कानून कहा जाता है। तो बेवर के अनुसार नौकरशाही को कानून कहा जाता है। अब इसमें कौन कौन से हैं? तो सबसे पहले है तो यहाँ पर जो ऑप्शन है सही है, प्राधिकार का इस्तेमाल नियमों और प्रक्रियाओं की एक व्यवस्था के जरिए होता है। तो केवल थर्ड ऑप्शन ही यहाँ पर सही है। आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किसने नौकरशाही की आलोचना एक ऐसे संगठन के रूप में किया है जो अपनी गलतियों से सीखकर अपने व्यवहार को सही नहीं कर सकता है? तो आंसर हो जाएगा एम क्रोजिए, ओ एम क्रोजिए। अगला है नौकरशाही का बेवर का विश्लेषण किस परिप्रेक्ष्य में था? किस परिप्रेक्ष्य में था? तो केवल समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य में क्या है, वेबर ने अपना विश्लेषणात्मक परिप्रेक्ष्य दिया था। अगला क्वेश्चन है नौकरशाही की व्यवहारवादी विशेषताएं हैं। तो यहाँ पर है अव्यक्तिकता व नियम निर्देशन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नौकरशाही की संरचनात्मक विशेषताओं में कौन से तत्व शामिल हैं, कौन से तत्व सम्मिलित हैं? तो पदानुक्रम, ये सम्मिलित है, नियम निर्देशित ये सम्मिलित नहीं है, श्रम विभाजन ये भी सम्मिलित है, भूमिका विशेषता ये भी है, अव्यक्ता ये भी नहीं है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। मैक्स वेबर के अनुसार किस मामले में नौकरशाही संगठन के अन्य रूपों से श्रेष्ठ है? तो कौन कौन से हैं? निश्चितता, ठीक है, पहला ऑप्शन सही है, स्थिरता, अनुशासन, भरोसेमंद, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे है तार्किकता किसका आधार है? किसका आधार हो जाएगा? तो यहाँ पर देखते हैं करिश्माई प्राधिकार, केवल एक। आगे है निम्न में से कौन नौकरशाही का व्यवहारवादी गुण नहीं है? तो व्यवहारवादी गुण नहीं है भूमिका विशिष्टता का। आगे है किसने क्लासिकल दृष्टिकोण की व्याख्या इंजीनियर दृष्टिकोण के रूप में की है? तो वो हो जाएगा उर्विक। अगला क्वेश्चन है क्लासिकीय विचारधारा किसे ज़्यादा महत्व देते हैं? तो किसे ज़्यादा महत्व देते हैं? संगठन की रचना को। आगे है संक्षेप नाम पोस्ट पोस्ट कोर्ब किसका प्रतीक है? तो ये प्रतीक हो जाएगा किसी प्रशासन की गतिविधियों। अगला है निम्न में से कौन सही संगठन से मिलाए गए हैं? सही सही संगठन से मिलाए गए हैं औपचारिक प्राधिकार फ्रेयर। आगे निम्न में से कि, किस प्रशासनिक चिंतन ने क्लासिकीय सिद्धांत की व्याख्या मशीन मॉडल सिद्धांत के रूप में की गई है, की है? तो एक तो हो जाएंगे मार्क्स और दूसरे हो जाएंगे एच ए साइमन। तो एक और चार यहाँ पर सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा गलत तरीके से मिलाया हुआ है? तो गलत तरीके से मिलाया हुआ है वो है आर्ट ऑफ कटिंग मेटल्स जो है 1905। अगला क्वेश्चन है वैज्ञानिक प्रबंधन के सिद्धांत में कौन सम्मिलित नहीं है? कौन सम्मिलित नहीं है? तो आंसर हो जाएगा अस्त व्यस्त व्यक्तिवाद की प्राप्ति, अस्त व्यस्त व्यक्तिवाद की प्राप्ति। अगला है निम्न में से कौन सही ढंग से नहीं मिलाया गया है? तो जो सही ढंग से नहीं है वो मुनि और अनुशासन। आगे संगठन के सिद्धांत जो है मानव संबंधी सिद्धांत के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर जो है पहला है वो है आर्थिक मनुष्य की अवधारणा को चुनौती देती है। यह मानती है कि हर व्यक्ति अलग है। यह मानती है कि हर व्यक्ति किसी कार्य समूह के सदस्य के रूप में काम करता है। और इसमें अगला है इससे यांत्रिक पहलुओं के अलावा संगठन के मानवीय पहलुओं पर विचार किया है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, सारे के सारे ऑप्शन सही है। तो I hope आपको ये सेट जो है पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, प्रैक्टिस सेट के साथ।